हेलो नमस्कार दोस्तों। तो आज हम पढ़ रहे हैं eight two double five programmable peripheral interface यानी ppi। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि भाई पेरिफेरल डिवाइसेज होती क्या है। तो input output devices also called peripherals इनको बोला जाता है। और ये पेरिफेरल का क्या मतलब होता है कि ये क्या लॉजिक सर्किट होते हैं माइक्रो प्रोसेसर और इनपुट आउटपुट डिवाइसेज के बीच में, जो कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेज और माइक्रो प्रोसेसर के बीच में डेटा ट्रांसफर का काम करते हैं। तो अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो फीचर्स में क्या है, फीचर्स की बात करें तो it is an input output port chip use for interfacing input output devices with microprocessor, ये हमने बात कर ही ली। It is a programmable devices, obvious सी बात है। इसके अंदर ये है इंपॉर्टेंट चीज़, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि eight two five programmable peripheral interface ये एट टू फाइव फाइव के अंदर कितने पोर्ट होते हैं, तो इसमें तीन पोर्ट होते हैं, port A, port B, port C. तीनों ही हमारे कैसे होते हैं, एट बिट पोर्ट होते हैं। लेकिन पोर्ट जो सी है उसको हमने क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। एक four two seven P C four two seven, उसको तो हमने क्या बोल दिया पोर्ट सी अपर, और एक होता है पोर्ट सी जीरो से लेके थ्री तक, उसको हमने नाम क्या दे दिया पी सी लोअर। ठीक है, अब अगर हम इसका पिन डायग्राम देखें तो पिन डायग्राम में ये हमारा कितना फोर्टी पिन हमारा आईसी है, फोर्टी पिन आईसी, ये हमारा हो गया सप्लाई वीसीसी, ये हो गया हमारा इसके अंदर ग्राउंड। तो ये तो हो गया, हमने इसको सप्लाई दे दी, सप्लाई दे दी। इसके अंदर हमारे तीन पोर्ट है, हमने देख लिया पोर्ट ए बाई डायरेक्शनल, ये हमारा पोर्ट बी ये बाई डायरेक्शनल, और ये हमारा पोर्ट सी जिसको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, फोर टू सेवन एंड जीरो से थ्री। तो ये सारे हमारे क्या है, बाई डायरेक्शनल पिन है, by directional input output pin है। और इनका यूज़ क्या है, send data to peripheral and receive data from peripheral, यानी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को सेंड डेटा करना और उनसे डेटा रिसीव करना। डब्ल्यू आर का नाम से आपको पता है कि भाई राइट इनपुट यानी यह क्या काम करता है, राइट ऑपरेशन। रीसेट का मतलब क्या होता है कि जितने भी इसके अंदर अपने कंट्रोल रजिस्टर है उनको सबको क्या कर देता है, क्लियर कर देता है कि क्या चीज़ का कंट्रोल कर रहे हैं, वो रीड का, राइट का, या जो भी signal micro processor control register के अंदर है क्लियर कर देता है उसको कंट्रोल रजिस्टर को। ये हमने बात कर ली। ये हमारी बाई डायरेक्शनल, जिसके अंदर डेटा पिन कैसी होती है, bi directional. Bi directional data pin क्या काम करती है, ट्रांसफरिंग डेटा का काम करती है। ये एक होती है हमारे पास में इंपॉर्टेंट पिन होती है एक चिप सेट। चिप सेट का क्या मतलब होता है, ये किसी है लो है, सी एस बार। तो when it is low data is transfer from eight zero eight five. जब भी सी एस बार की वैल्यू लो होती है तब डेटा क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर से ट्रांसफर होता है। इसी तरह से रीड बार का क्या काम करेगा, रीड ऑपरेशन। और फिर ये दो हमारे पास में पिन बच जाती है, ए नोट ए वन, जिसको हम क्या नाम देते हैं, एड्रेस पिन। एड्रेस पिन क्या करती है, ये पोर्ट सेलेक्ट करने के काम आती है कि भाई कौन सा पोर्ट हमको सेलेक्ट करना है, पोर्ट ए पे ऑपरेट करना है, पोर्ट बी पे करना है, या पोर्ट सी पे करना है, या कंट्रोल रजिस्टर या कुछ और। तो हम देखेंगे ए नोट ए वन की वैल्यू क्या क्या होनी चाहिए।
तो ये हमने देख लिया कि भाई हमारे बाई डायरेक्शनल पोर्ट ए की पिन, ये सी की, ये बी की, ये सेम बी की, ये डेटा पिन और ये रीड बार, रीसेट बार, सबका हमने काम देख लिया। अब हम बात करते हैं पोर्ट ए के बारे में, सॉरी एड्रेस पिन के बारे में, कि हमारे जो ए नॉट ए वन है, अगर दोनों की वैल्यू हमारे पास में जीरो जीरो है, इसका मतलब हमारा जो कौन सा पोर्ट सेलेक्ट किया, हम कौन से पोर्ट पे काम करेंगे, पोर्ट ए पे। इसी तरह से अगर ए वन की वैल्यू जीरो और ए नॉट की वैल्यू वन है तो कौन सा पोर्ट यूज आ रहा है, पोर्ट बी। अगर ए वन की वैल्यू वन है और ए नॉट की वैल्यू जीरो, इसका मतलब कौन सा पोर्ट आ रहा है काम में, पोर्ट सी। और दोनों की वैल्यू वन वन है तो इसका मतलब हम किस पे ऑपरेट कर रहे हैं, कंट्रोल रजिस्टर पर। अब हम बात करते हैं डेटा बस की। डी जीरो से डी सेवन हमने देखा, ये देख लिया हमने वहीं पे कि एट बिट बाई डायरेक्शनल डेटा है, यूज टू ट्रांसफर डेटा, है ना। तो ये डायरेक्शन ऑफ डेटा बफर जो है वो डिसाइड कौन करता है, read read control logic. Direction of data buffer is decided by read control logic, ये इंपॉर्टेंट इसमें बात है, ठीक है। रीड राइट कंट्रोल लॉजिक की अगर बात करें तो the block read write control block जो है वो इसको इनपुट सिग्नल कहाँ से मिलता है, या तो उसको इनपुट सिग्नल कौन देता है, या तो देती है कंट्रोल बस रीड राइट को, और यह मिलता है एड्रेस बस। तो कंट्रोल सिग्नल तो है हमारे रीड बार और write bar, read bar down यानी रीड ऑपरेशन, राइट बार डाउन यानी राइट ऑपरेशन। और एड्रेस सिग्नल में ए नॉट ए वन अपने देख लिया, दोनों जीरो जीरो है तो क्या होगा, दोनों वन वन है तो कंट्रोल का काम करेगा, वन जीरो है तो क्या करेगा, जीरो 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 वन है तो क्या करेगा। और सी एस बार ये भी हमने देख लिया कि ये चिप सेलेक्ट है, जब ये लो होगी तो इसका मतलब है माइक्रो प्रोसेसर क्या कर रहा है, डेटा ट्रांसफर कर रहा है, ठीक है। तो ये क्या eight two eight five five operation is enable और disable by C S bar, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सीधी लाइन से यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं group and group B. Group एक का मतलब और ग्रुप बी का कुछ मतलब नहीं है। ग्रुप ए का मतलब ये होता है कि port A plus upper part of C, और ग्रुप बी का मैं यहाँ लिख देता हूँ, मतलब ग्रुप ए का मतलब क्या हो गया, पोर्ट ए प्लस जो पोर्ट सी है उसका अपर, और ग्रुप बी की बात करें तो वो होता है हमारा पोर्ट बी प्लस जो पी सी लोअर। तो ग्रुप ए एंड ग्रुप बी जो भी है, ये कंट्रोल सिग्नल इनको कहाँ से मिलता है, या तो देता है इनको CPU and send the command to the individual control block, और group A send the control signal to port A and port C, हमने देख लिया ग्रुप ए का। और ग्रुप बी किसको कंट्रोल सिग्नल सेंड करता है, पोर्ट बी को एंड पोर्ट सी लोअर को, ठीक है। अब बात करते हैं हम इंडिविजुअली पोर्ट की। पोर्ट ए क्या करता है, पोर्ट ए होता है हमारा वही एट बिट ही हमने स्टार्टिंग में देख लिया। पोर्ट ए को प्रोग्राम किया जा सकता है तीनों मोड के अंदर, mode zero, mode one, mode two. अभी हम तीनों मोड को इंडिविजुअली देखेंगे। मोड जीरो यानी सिंपली इनपुट आउटपुट मोड होता है। मोड वन के अंदर क्या काम होता है, मोड वन में हैंड शेकिंग शामिल हो जाती है, मोड टू बाई डायरेक्शनल मोड होता है। हम तीनों मोड में डिफरेंस देखेंगे और कौन कौन से। इसी तरह से पोर्ट बी की बात करें तो पोर्ट बी मोड केवल जीरो और मोड वन के अंदर काम कर सकता है, ये भी एट बिट बफर है, है ना। पोर्ट सी की बात करें तो ये हमारा अनलेच्ड बफर है। लेच्ड का मतलब, अनलेच्ड का मतलब क्या होता है, इसके अंदर परमानेंट मेमोरी नहीं होती, यानी फ्लिप फ्लॉप नहीं होते, परमानेंट मेमोरी नॉट अवेलेबल।
है ना, नॉट अवेलेबल, यानी इसके अंदर फ्लिप फ्लॉप नहीं है, मेमोरी को स्टोर नहीं कर सकता। तो पोर्ट सी क्या है, unlatched buffer input and output latch, यानी आउटपुट के अंदर तो ये मेमोरी को स्टोर कर सकता है, इनपुट में नहीं कर सकता। और इसको दो पार्ट में हमने PC lower and PC upper में बांट देते हैं। पोर्ट सी है वो प्रोग्राम किससे होता है, बिट सेट रीसेट ऑपरेशन से। ये भी देखेंगे कि हम जो 8255 पे दो मोड में काम कर सकते हैं, एक बिट सेट रीसेट ऑपरेशन के मोड में और एक इनपुट आउटपुट मोड में। तो हमारा जो पोर्ट सी है वो प्रोग्राम किसमें होता है, बिट सेट रीसेट ऑपरेशन से। और पोर्ट सी को यूज किया जा सकता है, port C can use simple mode में, हैंडशेक मोड के अंदर और स्टेटस सिग्नल के अंदर। हैंडशेक का मतलब होता है ये क्या काम करता है, सिंक्रोनाइजेशन का। हैंडशेकिंग का मतलब क्या होता है, एक तरह से सिंक्रोनाइजेशन का काम करता है। तो 8255 मोड की बात करें, मोड ऑफ ऑपरेशन की, तो दो मोड में काम करता है, हमने देख लिया, बिट सेट रीसेट मोड और इनपुट आउटपुट मोड। और इनपुट आउटपुट मोड को हम फर्दर तीन तरह से डिवाइड कर सकते हैं, mode 0, mode 1 and mode 2। तो अब हम बात करते हैं इनके डिफरेंट डिफरेंट मोड की। तो 8255 के ऑपरेटिंग मोड दो मोड है हमारे पास में, एक तरह से इनपुट आउटपुट कंट्रोल वर्ड और दूसरा जो हमने देखा bit set, set reset word control word. तो इनपुट आउटपुट कंट्रोल वर्ड को हमने देख लिया कि तीन मोड में डिवाइड है, 0 1 2। और हमारा जो ये port C bit set reset control word है, इसको हमने क्या कर दिया, ये यूज करता है 1 और 0 यानी सेट और रीसेट करने के काम आता है। अब हम बात करते हैं पोर्ट ए में, हमने देख लिया कि वो तीनों मोड में काम कर सकता है। यही पूछ लिया जाता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही से पूछा जाता है 8255 में। पोर्ट ए किस मोड में काम करता है, पोर्ट बी किसमें करता है, पोर्ट सी किसमें करता है। तो पोर्ट ए मेरा तीनों में काम कर सकता है, 0 1 2 के अंदर। पोर्ट बी मेरा केवल 0 और 1 में कर सकता है और पोर्ट सी मेरा ओनली 0 के अंदर कर सकता है। तो अगर बात करें तो भाई पोर्ट ए बी सी तीनों मोड जीरो मोड में तो काम करता ही है। पोर्ट ए और बी मोड वन में दोनों में ही काम करता है। पोर्ट ए ओनली इसके अंदर मतलब 2 के अंदर भी काम करता है। तो ये इंपॉर्टेंट है स्लाइड, यहाँ से न्यूमेरिकल बनने की पूरी पूरी संभावना है। अब हम बात करते हैं भाई बिट सेट रीसेट मोड क्या होता है। बिट सेट रीसेट मोड किसको काम आता है, पोर्ट सी क्या आता है, प्रोग्राम करने के लिए काम आता है पोर्ट सी को। तो port C can be set और रीसेट, पोर्ट सी को या तो सेट किया जा सकता है, रीसेट किया जा सकता है by sending out instruction to the control register कि भाई 1 और 0। इनपुट आउटपुट मोड की बात करें भी मोड 0 का मतलब क्या होता है, सिंपली इनपुट सिंपली आउटपुट, यानी in this mode port A तीनों ही काम करते हैं, mode port A port B and port C it use as individually, ठीक है, मोड 0 के अंदर। फीचर की बात करें तो please ports do not have handshake और इंटरप्ट कैपेबिलिटी। इसका हैंडशेक का मतलब ये सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड नहीं करवाता है। और इसके अंदर पोर्ट जो हमारे इनपुट आउटपुट मोड का मोड 0 है ये लेस्ड होता है, यानी इसके अंदर फ्लिप फ्लॉप और मेमोरी होता है, but input are buffered. Buffered का मतलब होता है memory are use to temporary hold data. जब टेम्पररी वर्ड आता है तो इसका मतलब है बफर, और अगर लेच का मतलब होता है तो यानी उसके पास में आउटपुट में से क्या है, मेमोरी परमानेंट अवेलेबल है, यानी आउटपुट में ये सिग्नल भेज रहा है हार्ड डिस्क वगैरह, तो वो तो क्या है फ्लिप फ्लॉप उसके अंदर मेमोरी है, लेकिन इनपुट के अंदर ओनली टेम्पोररी डेटा को होल्ड करता है। मोड वन की बात करें input output with handshake handshake की बात करें synchronize to synchronize input output device with the microprocessor. तो हैंडशेकिंग का मतलब क्या करता है, ये सिंक्रोनाइजेशन का काम करता है microprocessor and input output devices के बीच में, बाकी डेटा ट्रांसफर का काम ये भी करता है। मोड टू का मतलब bi directional input output transfer. तो this feature feature is possible only in group A, port A working as eight bit, ये हमने देख लिया, ये हमारा यूज फॉर हैंडशेकिंग पर्पज। तो ये पीसी जो अपर पार्ट है ये तो पीसी थ्री से सेवन, सॉरी पीसी फोर से सेवन होना चाहिए। पीसी फोर से सेवन ये किसमें काम में आता है मेरा हैंडशेकिंग सिग्नल की तरह, और जो पोर्ट ए है वो मेरा वर्क करता है as a bi directional eight bit bi directional. This mode allow bidirectional data transfer over a single 8 bit data bus using handshake signal. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये हमने पहले ही पढ़ चुके हैं कि मोड टू किसमें एप्लीकेबल है, ओनली ओनली पोर्ट ए के अंदर, ठीक है। The data is sent by CPU through this port when the peripheral request है, तो कोई बात नहीं। अब बात करते हैं हम कंट्रोल वर्ड फॉर्मेट की। तो कंट्रोल वर्ड फॉर्मेट हमारे पास दो थे, बिट सेट रीसेट मोड और इनपुट आउटपुट मोड। तो जो कंट्रोल वर्ड होता है वो बहुत मोड के लिए क्या होता है, सेम होता है। बिट यहाँ पे होती है डिसाइडिंग बिट होती है कंट्रोल वर्ड फॉर्मेट में बिट, बिट डी सेवन। अगर डी सेवन की वैल्यू वन है तो इसका मतलब ये इनपुट आउटपुट मोड में काम कर रहा है, यानी मोड डेफिनेशन मोड में। और डी सेवन की वैल्यू जीरो, इसका मतलब बिट सेट रीसेट मोड के अंदर काम कर रहा है। तो हम बात करें भाई इसका input output control word. Input output के लिए हमने देख लिया कि भाई डी सेवन की वैल्यू मेरे पास में कितनी होनी चाहिए, one means mode definition control word. M two A M one की वैल्यू है ये, एम टू एम वन दोनों जीरो है तो पोर्ट ए की वैल्यू, पोर्ट ए किस मोड में जीरो, यानी मेरा दोनों जो एम टू वन और एम वन है ये किसको डिसाइड करते हैं कि पोर्ट ए किस मोड में काम करेगा। अगर ये दोनों जीरो है तो मोड जीरो, जीरो वन है तो वन के अंदर वन जीरो है तो मेरा, या वन वन है तो किसमें काम करेगा, मोड टू के अंदर। अब बात करते हैं हम, ये तो हो गया मेरा डी सेवन, डी सिक्स और ये हो गया डी फाइव। अब बात करते हैं हम D four and D three की। तो डी फोर जो बिट है वो काम करती है हमारे पोर्ट ए के, कि भाई पोर्ट ए एज इनपुट काम करेगा या पोर्ट ए हमारे एज ए आउटपुट काम करेगा। अगर वन है डी फोर तो एज ए इनपुट काम करेगा, पोर्ट ए जीरो है तो मेरा port A as a output काम करेगा। इसी तरह से अगर डी थ्री की बात करें तो अगर वन है तो मेरा जो पोर्ट सी है वो उसका अपर एज ए इनपुट काम करेगा, जीरो है तो पोर्ट सी का एज ए अपर वो क्या है आउटपुट की तरह काम करेगा। अब बात करते हैं हम D two, D one and D naught की। तो डी टू की बात करें, डी टू नाम में दिख रहा है एम वन बी, तो ये क्या करता है पोर्ट बी को डिसाइड करता है कि port B in mode one और मोड मोड जीरो में काम करेगा। और ये मेरा करता है पोर्ट बी इनपुट की तरह काम करेगा या पोर्ट बी आउटपुट की तरह काम करेगा।
और ये मेरा डिसाइड करता है कि वो लोअर एज ए इनपुट काम करेगा और या लोअर एज ए आउटपुट काम करेगा। तो आपको सिर्फ ये मोटा मोटा इतना या वन जीरो याद नहीं रखना, ये सिर्फ आपको नाम से पता पड़ जाएगा भाई ये इनपुट आउटपुट पोर्ट सी की बात हो रही है, लोअर के लिए हो रही है, एल का मतलब ये बी को डिसाइड करा है इनपुट आउटपुट, और एम वन लग गया इसका मतलब कौन से मोड में काम करेगा। इसी तरह ये सी आ गया इनपुट आउटपुट यानी अपर पोर्ट की बात कर रहा है, ये इनपुट आउटपुट में एक ही बात कर रहा है कि भाई ए इनपुट और आउटपुट की तरह काम करेगा। ये अगेन या एम लग गया इसका मतलब ये कौन से मोड में काम करेगा, और वन यानी मेरा डेफिने-, मोड डेफिनेशन कंट्रोल वर्ड में काम कर रहा है या इनपुट आउटपुट मोड में काम कर रहा है। अगर डी सेवन की वैल्यू जीरो होगी तो इसका मतलब ये किसमें काम करेगा, डी जीरो जीरो है तो इसका मतलब bit set active reset flag है, बिट सेट रीसेट फ्लैग मेरा क्या है, एक्टिव है। इसमें D six D five D four तीनों क्या है, डोंट केयर स्टेट, और D three D two D one ये मेरा क्या है, बिट सेलेक्ट, और डी जीरो की वैल्यू क्या है, अगर वन होगा तो सेट और जीरो होगा तो रीसेट। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मोड से पूछ लिए जाते हैं, कौन सा किस मोड के अंदर काम करेगा। और बाकी आपको इसमें ज़्यादा और कुछ याद रखने का है नहीं, सिर्फ समझने का है, जो कोई ज़्यादा खास चीज़ है नहीं। इसके भी हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, एक चैप्टर को लेंगे जिसमें हम सारे पेरिफेरल डिवाइस अभी हम दूसरी ओर पढ़ेंगे, उसके बाद हम सबके इनके एक साथ न्यूमेरिकल करेंगे। अभी तो हमने क्या है कि केवल और केवल ये एक पढ़ी है, है ना, 8255। अभी हम 8155 भी पढ़ेंगे, 8279 भी पढ़ेंगे, 8259 भी पढ़ेंगे, इस तरह से, ठीक है। ओके, अगर चैनल आपको पसंद आए, कंटेंट पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.